हाई फ्रेंड आज मैं आप लोग को स्टोन वर्क दिखाऊंगी मैंने ये स्टोन वर्क अपनी फ्रॉक पे भी किया था और वो फ्रॉक मैं इसी वीडियो के लाश्ट में दिखाऊंगी आप लोग चाहें स्टोन को इस तरह से उगली से भी लगा सकते हैं पर उंगली से इस तरह से उठा के लगाने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है और आप लोग चाहे तो टूथ पिक से भी लगा सकते हैं और चाहे तो जैसे मैं ये माचिस की तीली से लगा रही हूँ इससे भी लगा सकते हैं हलका से गलूम आचिस की तीली पे लगा ले मैंने वो फ्रॉक नेट पे बनाई थी मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई थी नेट पे बनाने में मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि आप लोग नेट पे ना बना के किसी और फैबरिक पे बना ले नेट के अलावा कोई भी फैबरिक हो मुझे नेट पे बनाने में ये प्रॉब्लम हुई थी कि मैंने उस पे छपाई बाहर से करवाई थी जो कि वो सही से दिखाए नहीं पड़ी थी नेट पे और वो बहुती जल्दी छुटने भी लगी थी और जब मैं उस पे गलू लगा रही थी नेट पे मैं टेबल पे रखे बना रही थी टेबल पे मैंने पेपर रखा था फिर उसके पर नेट रखी थी जब मैं उस पे गलू लगा रही थी तो गलू उसके बाहर आ जा रहा था पेपर पे तो मुझे ये problem हुई थी मैंने frock stitch होने के बाद ये stone work किया था और अगर आप लोग भी कुर्टी ओ या frock को stitch होने के बाद अगर आप ये work कर रहे हो तो आप लोग इस बात का धियान रखेगा आप लोग जब front पे ये work करेंगे तो उसके नीचे आप लोग पेपर जरूर रख लीजेगा ताकि जो बैक पार्ट हो उसके ओपर आपका गलू ना आ जागर आप लोग पेपर नहीं बीच में रखेंगे तो जो बैक पार्ट होगा उस पे आपका गुलू आ जाएगा और उसके निशान आपके बैक पार्ट पे दिखेंगे तो बीच में आप लोग पेपर जरूर रख लेजाएं जह applicable जाएगा उसे पístमां आपके अच़ ख्रूर रख बैक पेंट जाएगा द vår उस्राइब blभ रियशा हो बैक पुलूदvy घालेख लेजार पेंट जाएगा कुलन की जाएब नेएगी जसाओ लेज़े छ हें भीचम में में होगा झाल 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 अगर अब तक क्या आप में मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अगर मेरे ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें मैंने इस व्रॉक पे छपाई मार्किट से करवाई थी अगर आप लोग की आर्ट अच्छी है तो आप लोग खोदी घर पर डिजाइन बना सकते हैं और अगर नहीं बना सकते हैं तो आप लोग भी मार्किट से छपाई करवा सकते हैं जैसे मैंने करवाई हैं और अगर आप ल बर वाश होने पर ये स्टोन नहीं निकलेंगे कई बर वाश करेंगे जब निकलेंगे क्योंकि मैंने ये फ्रॉक पहनी भी है और एक बर वाश भी करी है तो नहीं निकले है